2022 में स्टूडेंट्स के लिए सबसे बेस्ट लैपटॉप्स कौन से हैं? अब आजकल जो स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनीज हैं वो भी लैपटॉप्स मैन्युफैक्चर कर रही हैं। जब आप मार्केट में जाओगे आपके सामने कई सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन होंगे। अब उनमें से आपको एक सेलेक्ट करना है। अब जितने ज़्यादा ऑप्शन उतने ज़्यादा कन्फ्यूजन। और स्पेशली अगर आप स्टूडेंट हो तो जो भी लैपटॉप आप ले रहे हो वो परफेक्ट होना चाहिए, क्योंकि अगर आपने गलत लैपटॉप ले लिया तो घर वाले दूसरा लैपटॉप नहीं दिलाने वाले हैं। तो जो डिसीजन है आपका वो एकदम परफेक्ट होना चाहिए, आपकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग परफेक्ट होना चाहिए। और इस वीडियो के अंदर मैंने ऑलमोस्ट हर एक रिक्वायरमेंट के लिए एक लैपटॉप सेलेक्ट किया है और ऑलमोस्ट हर एक प्राइस सेगमेंट कवर किया है। तो इस वीडियो के बाद में आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है और आपको कौन सा लैपटॉप लेना चाहिए। शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को, लेकिन उससे पहले अगर आपको अपना वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब सबसे पहले अगर आपको कोई एप्पल का लैपटॉप लेना है, अब आजकल एप्पल के अंदर भी आपको कई सारे डिफरेंट ऑप्शन मिलते हैं, MacBook, MacBook Pro, MacBook M one, इनमें से आपको कौन सा लेना चाहिए। तो आज के टाइम पर जो लैपटॉप सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है वो है मैकबुक एयर एम वन। इसकी प्राइस है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़। अब नाइन्टी थाउजेंड सुनकर आपको लगेगा कि नहीं यार ये तो महंगा है, लेकिन इस लैपटॉप को आप आराम से चार से पाँच साल तक यूज़ कर सकते हैं। ये लैपटॉप ख़राब नहीं होने वाला। अगर आप फिजिकल डैमेज से ख़राब कर दें तो ज़रूर हो जाएगा, लेकिन ऐसे कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली सो लैपटॉप के अंदर। और चार पाँच साल बाद भी ये चलता रहेगा, लेकिन आप ही इससे बोर होकर इसको चेंज कर दोगे। अब इस लैपटॉप की खासियत क्या है, जैसा कि इसके नाम में लिखा हुआ है एम वन, इसके अंदर एम वन चिप मिलती है। और एम वन चिप जहाँ पर लिखा हुआ है, एम वन जहाँ पर लिखा हुआ है, वहाँ पर आपको परफॉर्मेंस की बिल्कुल भी टेंशन करने की जरूरत नहीं है। हर एक काम आप अपना आराम से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो एम वन चिप है ये काफ़ी पावर एफिशिएंट चिप है, यानी कि बहुत ही कम पावर में ही चलती है, मतलब पावर को सूंघती है, कंज्यूम नहीं करती, केवल पावर को सूंघती है, उससे ही चलती है। तो जो बैटरी बैकअप है वो आपको काफ़ी अच्छा मिलता है एम वन चिप जिसमें लगी होती है। साथ में एप्पल का जब लैपटॉप पर लोगो लगता है तो उससे शो ऑफ भी काफ़ी अच्छा होता है, आपकी इमेज बढ़ती है। लेकिन दोस्तों एप्पल का लैपटॉप लेने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो भी सॉफ्टवेयर आप लैपटॉप में चलाना चाहते हैं, क्या उस सॉफ्टवेयर को मैक सपोर्ट करता है, मैक ओएस सपोर्ट करता है। काफ़ी सारे ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जो मैक ओएस में नहीं चलते हैं। तो लैपटॉप लेने से पहले एक बार ये ज़रूर चेक कर लेना कि वो सॉफ्टवेयर जो भी आप यूज़ करने वाले हैं वो मैक ओएस के अंदर चल रहा है या नहीं चल रहा। उसके बाद में नाइन्टी थाउजेंड का अगर आपका बजट है तो डेफिनेटली गो फॉर this. अब बात करते हैं विंडोज़ लैपटॉप की, और विंडोज़ लैपटॉप में आपके पास काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं। एक प्राइस कैटेगरी में भी आपको तीन चार अलग अलग लैपटॉप्स मिल जाएंगे। स्टार्ट करते हैं हम अराउंड सिक्सटी थाउजेंड के बजट से। सिक्सटी थाउजेंड का अगर आपका बजट है तो उसमें सबसे अच्छा जो फिट होगा एक स्टूडेंट के लिए वो होगा एम आई नोटबुक अल्ट्रा या फिर शाओमी नोटबुक अल्ट्रा। अब शाओमी नाम देखकर आप ऐसे मत सोचना कि नहीं यार कहाँ पर स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी लैपटॉप बना रही है। ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है ये काफ़ी ट्राइड एंड टेस्टेड है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है।
कुल वजन जो है इस लैपटॉप का वो है 1.4 केजीज, यानी लैपटॉप काफ़ी हल्का है। अब 1.4 केजी वेट के अंदर आपको इंटेल का आई फाइव प्रोसेसर मिलता है इलेवन जनरेशन, वो भी एच सीरीज़ का, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर, टिकाऊ प्रोसेसर ये माना जाता है। साथ में आपको Q H D plus resolution वाली डिस्प्ले मिलती है। अगर आप मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो काफ़ी मज़ा आएगा इस लैपटॉप में मूवीज़ देखने में। साथ में ये लैपटॉप की जो डिस्प्ले है वो एंटी ग्लेयर है, यानी कि अगर आप बाहर धूप में बैठकर भी अपना कोई काम कर रहे हैं तो रिफ्लेक्शंस आपको परेशान नहीं करेंगे। साथ में फिंगरप्रिंट की भी सुविधा इस लैपटॉप में मिलती है। सोलह जी बी की रैम है, सफिशिएंट रैम है लैपटॉप के हिसाब से। साथ में पाँच सौ बारह जी बी की आपको एस एस डी भी मिल रही है। जब आप लैपटॉप लेंगे विंडोज़ इलेवन प्री इंस्टॉल्ड आएगी, साथ में एम एस ऑफिस ट्वेंटी वन भी प्री इंस्टॉल्ड आएगा, अनलॉक्ड आएगा। लेकिन अगर आपको साठ हज़ार रुपये में गेमिंग करनी है, गेमिंग वाले, गेमिंग करने वाले स्टूडेंट हैं आप, तो इस लैपटॉप में इतनी अच्छी गेमिंग नहीं हो पाएगी। गेमिंग अगर आपको करनी है तब आपको लेना है एसर का नाइट्रो फाइव। ये स्पेशल एक गेमिंग लैपटॉप है और इसके लुक्स जो है वो भी डिटो गेमिंग वाले गेमिंग लैपटॉप के आपको पूरी वाइब देंगे। साथ में आर जी बी भी है इसके अंदर। आर जी बी के साथ साथ आपको Intel i five eleven generation processor मिलता है। साथ में जो हार्ट है गेमिंग की, जो ग्राफिक कार्ड, उसको वो मिलता है आपको G T X sixteen fifty graphic card. Fifteen point six inches की डिस्प्ले मिलती है जो कि लैपटॉप्स के अंदर मैक्स साइज होती है। और ये जो डिस्प्ले ये वन फोर्टी फोर हर्ट्ज वाला डिस्प्ले, यानी कि गेमिंग का एक्सपीरियंस थोड़ा सा और बेहतर हो जाएगा। आठ जी बी रैम मिलती है, पाँच सौ बारह G B S S D मिलती है, विंडोज़ इलेवन आती है इसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड, और साथ में एक्सबॉक्स गेमिंग पास आपको इसके लैपटॉप के साथ फ्री मिलता है। अब क्योंकि एक गेमिंग लैपटॉप है तो इसका वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, टू पॉइंट टू के जी का भारीपन आपको इस लैपटॉप में मिलेगा। फिर दोस्तों आजकल काफ़ी सारे लोगों की डिमांड होती है कि भाई उनको इंटेल प्रोसेसर वाला लैपटॉप नहीं चाहिए, ए एम डी प्रोसेसर वाला लैपटॉप चाहिए। तब आपको कौन सा लैपटॉप लेना चाहिए? गेमिंग लैपटॉप आपको लेना चाहिए इस प्राइस में। उस कंडीशन में आप परचेज कर सकते हैं लेनोवो आइडियापैड गेमिंग थ्री। इस लैपटॉप के अंदर आपको A M D Ryzen five processor मिलता है, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। साथ में जो ग्राफिक कार्ड है, हार्ट ऑफ गेमिंग है, वो है R T X thirty fifty. Intel i five से प्रोसेसर भी राइजन फाइव थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है। साथ में जो ग्राफिक कार्ड है वो भी उस पिछले वाले लैपटॉप से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन इसमें कोई भी ऐसे गेमिंग वाला एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लुक नहीं है, ऑलमोस्ट सिमिलर लैपटॉप के जैसा ही लुक है। साथ में कोई आर जी बी भी नहीं है, बैकलाइट है, कीबोर्ड के अंदर बैकलाइट है, व्हाइट बैकलाइट है, लेकिन कोई भी आर जी बी वगैरह नहीं है। साथ में इसकी प्राइस भी थोड़ी ज़्यादा है, sixty nine thousand, almost seventy thousand rupees इसकी प्राइस है। तो कहीं ना कहीं ये महंगा भी है, लेकिन उस पिछले वाले लैपटॉप से एसर नाइट्रो फाइव से थोड़ा पावरफुल भी है। फिर वहीं पर दोस्तों अगर आपका बजट सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ है और आपको एक प्रोफेशनल लुकिंग पतला हल्का थिन लाइट लैपटॉप चाहिए, सुंदर दिखने वाला लैपटॉप चाहिए, तब आपको लेना चाहिए एसर स्विफ्ट फाइव लैपटॉप। फोर्टीन इंचेस का आपको इस लैपटॉप के अंदर डिस्प्ले मिलता है। साथ में जो डिस्प्ले है वो टच स्क्रीन वाला डिस्प्ले, यानी कि आप डिस्प्ले को टच करके भी कंट्रोल कर सकते हैं, ये सुविधा भी आपको लैपटॉप में मिलती है।
और Intel i five eleventh gen का इसके अंदर प्रोसेसर मिलता है, five two five one two G B S S D मिलती है। साथ में जो इसका डिस्प्ले है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है, क्योंकि जो डिस्प्ले की जो बेजल्स है वो भी काफ़ी पतली पतली है और उसकी वजह से जो डिस्प्ले देखने में काफ़ी प्रोफेशनल लगता है। और एज ए स्टूडेंट एक ओवरऑल एक good package, good looking package. फिर अगर आपको एक बहुत ही हल्का लैपटॉप चाहिए, थिन लाइट, साथ में वो लैपटॉप थोड़ा एप्पल के लैपटॉप जैसा दिखने वाला हो, थोड़ा बहुत कहीं पर शो ऑफ हो जाए, इस कंडीशन में आप परचेज कर सकते हैं रियलमी बुक। आई फाइव और आई थ्री दो वेरिएंट्स आते हैं इसके प्रोसेसर के, दोनों ही ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। आप अपनी यूजेस के अकॉर्डिंग, आपकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग आई थ्री या आई फाइव ले सकते हैं। बेसिक सुख सुविधा आपको सभी इस लैपटॉप के अंदर मिलेंगी, केवल one point three eight K G weight के अंदर अंदर। और इसकी सबसे बड़ी जो खासियत है, <laughs> वन ऑफ द मोस्ट सबसे बड़ी, कि ये एप्पल के लैपटॉप के जैसा दिखता है, मैकबुक के जैसा दिखता है, तो कहीं ना कहीं आपका थोड़ा बहुत शो ऑफ भी इससे हो सकता है। अगर आप एक एप्पल का स्टिकर चिपका दे तो आई डोंट थिंक कोई भी नॉर्मल बंदा आइडेंटिफाई कर पाएगा। और फिर आपका बजट है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का। मूवीज़ देखने के आप बहुत ही शौकीन हैं, बिंज वॉच आप करते हैं, अलग-अलग शोज़ देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं, तब आपको लेना चाहिए Asus Vivo book K fifteen laptop. इस लैपटॉप के अंदर आपको 15.6 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है। लैपटॉप्स के अंदर मैक्स साइज है लैपटॉप्स स्क्रीन की। साथ में जो ये स्क्रीन है ये ओलेड डिस्प्ले है। ओलेड डिस्प्ले में जो व्यूइंग एक्सपीरियंस आता है बहुत ही अच्छा आता है। मोबाइल के अंदर जितनी अच्छी स्क्रीन होती है उतनी अच्छी, ऑलमोस्ट उतनी अच्छी स्क्रीन वो लैपटॉप की है। और बात कर रहा हूँ मैं एक फ्लैगशिप मोबाइल की। Eleventh gen i three processor इसके अंदर आता है, तो बहुत ही हैवी टास्क तो ये नहीं हैंडल कर पाएगा, लेकिन बेसिक आपके एक एज ए स्टूडेंट सारे टास्क, एम एस ऑफिस वगैरह सब कुछ चला देगा। अब आता है इस वीडियो का सबसे लास्ट और सबसे सस्ता लैपटॉप, Asus का Vivo Book 14। अब इस लैपटॉप की प्राइस है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के बजट के अंदर आई थिंक ये सबसे अच्छा ओवरऑल एक पैकेज है स्टूडेंट के लिए। इस लैपटॉप के अंदर आपको 14 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है, इंटेल आई थ्री प्रोसेसर मिलता है इलेवंथ जनरेशन, साथ में आपको फिंगरप्रिंट की सुविधा भी मिलती है, आठ जी बी रैम मिलती है, two five six G B S S D इस लैपटॉप के अंदर आपको मिलती है। साथ में विंडोज़ 11 प्री इंस्टॉल्ड आपको इस लैपटॉप के अंदर मिलती है। बेसिक आपकी स्टूडेंट के लिए सारी रिक्वायरमेंट्स थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ये लैपटॉप पूरी कर रहा है, तो आप इसके लिए भी जा सकते हैं अगर आपका थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का बजट है और आप बिल्कुल भी आगे जाना नहीं चाहते हैं। बाकी यही थे दोस्तों सारे लैपटॉप। आपका जो भी बजट है, आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग आप लैपटॉप सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी अपना कैसा लगा वीडियो, अगर यूज़फुल लगी वीडियो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। जितने भी लैपटॉप्स मैंने आपको बताए सभी की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। और अगर अपना वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।